सो गाइस, पूरी इंडियन मार्केट में इस टाइम पे सैमसंग का सबसे most value for money phone है Samsung M34 और Samsung F34। दोनों ही फोन एकदम सेम है, सिर्फ यहाँ पे कलर ऑप्शन का डिफरेंस है, एक अमेज़न पे मिलता है और एक फ्लिपकार्ट पे मिलता है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि क्या इस फोन को भी लेना सही रहेगा और क्या इसमें कुछ प्रॉब्लम्स हैं या फिर एकदम फोन फर्स्ट क्लास है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आएगी। सबसे पहले फोन के टफनेस और ड्यूरेबिलिटी की बात करें, क्योंकि फोन को यूज करते हुए मुझे लगभग एक साल का समय होने वाला है, तो फोन काफी ज्यादा स्टर्डी रहा है और काफी ज्यादा टफ रहा है। मतलब कोई भी स्क्रैचेस, कोई भी डेंट्स नहीं आए हैं। साथ ही में गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन मिलती है। ब्लैक साइड थोड़ी सी ग्लॉसी फिनिश में है, आप चाहे m34 लो या F34 लो। वहीं पे इसमें हेडफोन जैक आपको देखने को मिल जाता है। सिम ट्रे मुझे लगा कि शायद अगर डेडिकेटेड होती तो बेटर होता है, लेकिन ये अठारह हजार रुपए के प्राइस ब्रैकेट का फोन है। अभी ये मिल रहा है बारह तेरह हजार रुपए में, लेकिन अठारह हजार ब्रैकेट के अराउंड हाइब्रिड ही सिम स्लॉट्स मिलते हैं। वेट की बात करें तो वेट बैलेंसिंग बहुत बेहतरीन यहाँ पे करी है सैमसंग ने, देख सकते हो 210 ग्राम के अराउंड का फोन है, लेकिन बहुत बढ़िया वेट बैलेंसिंग हो जाती है। साथ ही में मैंने M34 F34 का डिटेल्ड कंपैरिजन भी करके रखा है, तो आई बटन पे जाके आप उसको भी देख सकते हो। और ट्रस्ट भी, जो प्राइस रेंज भी चल रही है बारह तेरह हजार रुपए की M34 F34 की, बहुत अमेजिंग है। Now let's talk about इसकी डिस्प्ले कैसी है। 1000 निट्स की peak brightness, super AMOLED display, साथ ही में यहाँ पे 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। ट्रस्ट मी, इस प्राइस ब्रैकेट के अराउंड ये जो मैंने तीन चीजें बताई हैं आपको, ब्राइटनेस, रिफ्रेश रेट और डिस्प्ले क्वालिटी आपको नहीं मिलने वाली किसी अदर ब्रांड में। इवन सैमसंग भी आपको अभी नहीं देता है जब तक M35 नहीं आ जाता है, और वो 15 के ऊपर ही आएगा तो वो अभी कंपेयर करने वाली बात ही नहीं है। एक चीज इसमें आपको पंच होल डिजाइन नहीं मिलता है, यू शेप नॉच दिया गया है, नीचे की तरफ थोड़े बेजल्स आपको मिल जाते हैं। लेकिन अगर ये चीज़ आप एडजस्ट कर सकते हो, आपको इससे फर्क नहीं पड़ता है, कंटेंट में आपको ज़्यादा फोकस रहता है। तो ट्रस्ट में आपको इसकी डिस्प्ले निराश नहीं करेगी, बहुत बढ़िया एक्सपीरियंस आएगा और ये प्राइस को जस्टिफाई करती है जिस प्राइस रेंज में ऑफर्स में अभी ये आ गया है। अगर परफॉर्मेंस एंड गेमिंग की बात करें, पिछले आठ महीने में इसकी परफॉर्मेंस ने मुझे थोड़ा थोड़ा मिक्सअप रिव्यूज के हिसाब से रखा है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, देखो पहले तो एंटूटू स्कोर देखो साढ़े चार लाख के ऊपर के हैं। ये मेरे पास छह जीबी वाला वेरिएंट है। अगर आप आठ जीबी लेते हो पंद्रह हज़ार में तो थोड़ा सा पांच लाख के अराउंड आपको एंटूटू स्कोर मिल जाएगा। वहीं पे जीपीयू स्कोर एक लाख के ऊपर है, आप गेमिंग इसमें कर सकते हो बड़े आराम से। साथ ही में थ्रॉटल स्कोरिंग में नाइन्टी नाइन्टी टू परसेंट तक थ्रॉटल करता है, मतलब काफी अच्छे रिजल्ट निकल के आते हैं। वहीं पर हीटिंग की बात करूं तो हैवी गेमिंग जब आप करते हो, इसमें एशफाल्ट खेलते हो, कॉल ऑफ ड्यूटी, जेंशिन इंपैक्ट, तब फोन हीट करता है after five to ten minutes on heavy gaming. Heavy multitasking में फोन हीट करता है क्योंकि एक्सिनोस बारह सौ अस्सी दिया गया है पाँच नैनोमीटर के साथ, और ये एक्सिनोस प्रोसेसर्स के साथ है कि जब आप उनमें हैवी चीज परफॉर्म करो तब वो थोड़ा हीट कर जाते हैं। बट ये जो प्रॉब्लम है इसको मैं ऐसा नहीं कहूंगा कि हर केस में आप ये प्रॉब्लम आ रही है, सिर्फ ऑन हैवी टास्क में ये प्रॉब्लम आती है। लेकिन इसके अलावा नॉर्मल टास्क करना है, normal day to day use करना है तो आपको कोई भी दिक्कत इसमें नहीं आने वाली है। तो परफॉर्मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं कहूंगा कि अगर मुझे स्टार रेटिंग देनी हो तो मैं फोर आउट ऑफ फाइव दूंगा, क्योंकि थोड़ा हीट तो ये कर रहा है जब आप हैवी मल्टीटास्किंग करते हो। नॉर्मल डेली टास्क में कोई इश्यूज नहीं आने वाले।
अब जरा Camera की बात करें तो Camera में सैमसंग ने जब इंट्रोड्यूस किया था इसका Camera तो बवाल मचा दिया था। आपको OIS सेंसर मिलता है, प्राइस देखो बारह चौदह हजार रुपए में OIS सेंसर सैमसंग के फोन में मिलना ही बहुत बहुत बड़ी बात है। वहीं पे आपको इसमें फ्रंट में 13 मेगापिक्सल का सेल्फी Camera दिया गया है। साथ ही में आप देखते हो 4K वीडियो रिकॉर्डिंग मिल जाती है, single take, super slow motion, hyperlapse, food mode, fun mode, portrait mode, सारे फीचर्स मिलते हैं आपको जो कि सैमसंग के वन UI के कंप्लीट वर्जन के फीचर्स हैं। वहीं पे आप आउटपुट देखते हो तो 4K स्टेबलाइजेशन में आपको OIS काम नहीं करेगा, वो फुल HD में करता है, लेकिन वीडियो रिकॉर्डिंग में आप 4K यूज कर सकते हो। फ्रंट में भी फुल HD 30 FPS का ऑप्शन मिलता है। मेरे हिसाब से अगर Camera को आप अगर देखते हो तो आई थिंक इस प्राइस रेंज के हिसाब से बेस्ट ऑप्टिमाइजेशन कैमरे में निकल के आती हैं। साथ ही में इसमें मैक्रो और डेप्थ वाला सिस्टम नहीं रख के सीधा अल्ट्रा वाइड लेंस दिया है जो कि आपको आउटपुट बहुत कमाल के देगा जब लॉन्ग रेंज शॉट्स आप क्लिक करते हो। साथ ही में इंपॉर्टेंट चीज है हीटिंग। क्या Camera यूज करते टाइम पे हीट होता है? तो सैमसंग का कोई ऐसा फोन नहीं है, आप कोई भी उठा लो फोन, वो फोन हीट करेगा जब आप Camera यूज करोगे। और Camera वीडियो रिकॉर्डिंग के टाइम पे थोड़ी बहुत हीटिंग होती है, अगर आप आउटडोर में शूट कर रहे हो तो स्पेशली हीट करेगा, लेकिन आउटपुट्स, फ्रेम ड्रॉपिंग ऐसी कोई समस्या नहीं है और फोन कूल डाउन भी जल्दी हो जाता है। तो मेरे हिसाब से Camera रिलेटेड आपको कोई इश्यूज नहीं आएंगे, आराम से 4 आउट ऑफ 5 स्टार्स आप इसको दे सकते हो। अब यहाँ पे आते हैं Battery Backup से रिलेटेड। पिछले 10 महीने से जो मैंने इस फोन को यूज किया है, Battery Backup में थोड़ा बहुत अप एंड डाउन्स रहे हैं, क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा अपडेट्स आए हैं। कभी-कभी तो ऐसा हुआ है कि एक एक महीने में दो-दो अपडेट्स भी रोल आउट करे हैं सैमसंग ने। यहाँ पे देखिए Battery Backup में इसमें 6000 एमएच की बैटरी दी गई है, 25 वाट की चार्जिंग ही सपोर्ट करता है, चार्जर आपको मिलेगा नहीं बॉक्स में। तो यहाँ पे जो बैकअप निकल के आता है वो अराउंड 1.5 दिन का मुझे यहाँ पे देखने को मिला है। अब कुछ मैंने कमेंट्स रीड करे थे, लोगों ने कंप्लेन करी है कि बहुत ज़्यादा बैटरी ड्रेन हो रहा है, लेकिन सभी यूनिट्स में ऐसा नहीं हुआ है, वरना लोग बहुत मैसिवली कंप्लेन करते। यहाँ पे थोड़ा सा मिक्सअप रहा है क्योंकि ये अपडेट के पॉइंट ऑफ व्यू से प्रॉब्लम हो सकती है। अभी इसमें वन UI 6.1 नहीं आया है, वो आने के बाद प्रॉब्लम आई थिंक काफी हद तक सॉल्व हो जाएगी। और अगर आप अपने फोन को अच्छे से ऑप्टिमाइज करके रखते हो तो एक दिन तो बड़े आराम से इसका Battery Backup यूज कर सकते हो। दोस्तों आप जरा एंड्रॉइड अपडेट्स की भी बात कर लें, 4 साल के ओएस अपडेट सैमसंग ने प्रॉमिस करे हैं। Android 13 out of the box आया था, तो अगर आप अभी फोन खरीदते हो तो हो सकता हो आपको एंड्रॉइड 13 मिले, लेकिन जैसे ही फोन को बॉक्स से बाहर निकालोगे, इंटरनेट से कनेक्टिविटी दोगे, एंड्रॉइड 14 का अपडेट आ जाएगा। लेकिन ऐसा हर केस में जरूरी नहीं है, हो सकता हो आपको आउट ऑफ द बॉक्स भी एंड्रॉइड 14 यहाँ पे देखने को मिल जाए। अपडेट बात करें कहां तक आएंगे तो एंड्रॉइड 17 तक के अपडेट्स मिलने वाले हैं आपको। साथ ही में इसमें हर 2 महीने में एक अपडेट रोल आउट हो जाता है। अभी पिछले 1-2 महीने से नहीं आया है, लेकिन पॉलिसी यही है कि 2-3 महीने में एक अपडेट सैमसंग देता है। स्पीकर्स की बात करें तो इसमें आपको सिंगल स्पीकर दिया गया और पहले आप आउटपुट सुन के देखो।
तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाली है। सैमसंग के बहुत अच्छे क्वालिटी के स्पीकर्स यहाँ पे लगाए गए हैं, तो आपको स्पीकर पॉइंट ऑफ व्यू से मल्टीमीडिया कंजम्पशन में आपको कोई भी इश्यूज नहीं आने वाले। अब स्टीरियो नहीं मिलते हैं यहाँ पे और सैमसंग स्टीरियो नहीं देता है बीस हज़ार के अंदर भी, तो आपको सिंगल ही स्पीकर मिलने वाले हैं, लेकिन क्वालिटी बहुत अच्छी यहाँ पे है। दोस्तों इस फोन की फीचर्स जान लो, क्योंकि इसमें आपको कंप्लीट वर्जन मिलता है वन यूआई का, कोई कोर वोर वर्जन नहीं है। आपको स्क्रीन रिकॉर्डर मिलेगा, यहाँ पे आपको म्यूजिक शेयर, एनएफसी देखने को मिलता है, extra dim secure folder, always on display, साथ ही में आप फाइन लॉक के जरिए गुड लॉक मॉड्यूल्स को भी चला सकते हो। गुड लॉक वाली वीडियो आपको मिल जाएगी, आप देख सकते हो जाके। तो फुल्ली फीचर लोडेड फोन है, साथ ही में एडवांस फीचर्स में भी सारे फीचर्स यहाँ पे रखे गए हैं। तो मुझे नहीं लगता कि आपको फीचर पॉइंट ऑफ व्यू से आपको कोई भी इसमें ऐसा कमी महसूस हो सकती है, और स्पेशली जो प्राइस रेंज है उसमें तो कमाल ये ढा देगा। तो एक फाइनल वर्डिक्ट पे अगर आए कि m34 लिया जाए, F34 लिया जाए, इस प्राइस रेंज पे लिया भी जाए या कि नहीं, आठ जीबी या छः जीबी लिया जाए, तो मैं कहता हूं कि अगर आपका प्राइस बजट टाइट है, बारह तेरह हज़ार है, तो छः जीबी वेरिएंट इसका बेस्ट होगा। वहीं पे अगर आप पंद्रह हज़ार तक बजट ले जा सकते हो तो इसका आंख बंद करके आठ जीबी वेरिएंट ले लेना। और स्पेशली अगर आपके मम्मी पापा ये फ़ोन यूज़ करने वाले हैं या फिर आप, आप खुद भी पर्सनली उतना गेमिंग नहीं करते हो, जस्ट आपको डे टू डे यूज़ के लिए एक फ़ोन चाहिए, तो ये प्राइस ब्रैकेट के लिए बेस्ट फ़ोन है यहाँ पे Samsung M34 और F34। अब ये जो दो फ़ोन हैं बेसिकली है सेम, जस्ट कलर ऑप्शन अंतर है। ज़्यादा अगर आपको कंपैरिजन भी देखना हो तो आप आई बटन पे इस वीडियो को देख लो जाके, आपको डिटेल में पता चलेगा कि कुछ डिफरेंस है भी यहाँ पे कि नहीं। तो बस गाइस इतना ही था आज के इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, साथ ही आपके कुछ भी सवाल हो इस फोन से रिलेटेड तो please let me know in the comments में जल्दी से रिप्लाई देने का प्रयास करूंगा। अब लोग इस नए टेक वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।